नमस्ते, खिबाय, गूरीवनिंग, सब मेरे चुपराते लोगों को कुछ important message देने के लिए मैं ज्यादा समय किसी का नहीं दूँगा, तिर्फ आपको ये एक बात clear करने के लिए कि हमने एक बात clear भी लखा है सब के सामने कि जब तक हमें writing में, हमारा constitutional solution writing में नहीं दिया जाएगा, हम कोई भी party के साथ alliance नहीं करें ये पीजेपी हो, डीपेम हो, कॉंग्रेस हो, जब तक, क्योंकि मैंने मीडिया में सुना है, जब लोग कह रहे हैं कि हमारा alliance हो गया है, हमारा alliance किसी party के साथ नहीं हुआ है और जब तक हमारा डिमाद, वो constitutional solution का डिमाद, writing में नहीं दिया गया, तब तक हम किसी के साथ भी alliance नहीं करेंगे अकेला fight करेंगे, और जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, लेकिन one last fight तुख करेंगे ये मेरा message मेरे पूरे warriors को है, और जो मीडिया में जो लोग speculate कर रहे हैं, मैं उनको एक बात बोलना चाहता हूँ हम यहां तक आये हैं, क्योंकि हमने अपने लोगों को विश्वास दिलाया था कि हम compromise नहीं करेंगे हम last में अपने लोगों को constitutional solution दिला करी रहे हैं, हमारा demand constitution के बाहर नहीं, हमारा demand constitution के अंदर है और एक बात तो पक्का है, कि हमने कभी भी कोई कानून नहीं तोड़ा और हम कोई community के खिलाब नहीं, हम चाहते हैं कि हमारा अधिकार आए, किसी का अधिकार ना जाए लेकिन जो मैंने देखा है, कि मीडिया में बहुत speculation हो रहा है, कि मैं BGP के संग जा रहा हूँ, कभी किसी और party के संग, CPM के संग जा रहा हूँ, या Congress के संग जा रहा हूँ, मैं किसी के साथ नहीं जा रहा हूँ हम राइटिंग में हम चाहेंगे, कि ये हमारा constitutional solution को दिया जाए, और अगर नहीं दिया जिया, तो हम किसी party के साथ नहीं जा जो गल्पी 2018 में, IPFT ने किया, वो गल्पी हम 2023 में नहीं करेंगे हमारे लोगों को बहुत धोका दिया जिया है, पहले भी, और हम आने वाले दिन में अपने लोगों को विश्वाज खात नहीं कर सकते हमें जवाब देना है अपने लोगों को, हमें अपने लोगों को बोलना है कि हम इतने दिन तक हमने fight किया और आखिर में बिना writing का हम किसी किसंग अलाइंस करेंगे यह विश्वाज खात होगा वो भागरा यह होने नहीं तो मैं रोत करता हूं सबको कि आप यह सब बात में मत जाएगे और हां आने वाले एक दो दिन में मैं IPFT से आज बात कर रहा हूं और मैं आशा करता हूं कि IPFT भी ठांसा होकर एक पार्टी बनकर हम लोग एक संग आने वाले दिन में लगए मैं आशा करता हूं कि कुछ अच्छा ख़बर आएगा और IPFT और ती तरह मौथा भी एक हो जाएगे लेकिन इसके बाद और भी कोई मीडिया हाउस अगर यह बात पहलाता है कि हम बीजेपी के साथ अलाइंस कर रहे हैं या बात क्योंकि हमको राइटिंग में अलाइंस चाहिए अगर राइटिंग में नहीं दिया गया constitutional solution और a core demand तब तक हम किसी पार्टी से अलाइंस नहीं करेंगे बेलाई बेलाई नो हम बाए और मुझे लगता है कि इसके बाद और कोई सवाल इधर उधर का नहीं होना चाहिए हम compromise नहीं करेंगे अपने लोगों का भश्य के लिए अपने next generation करेंगे बेलाई नो हम बाए खुलोगा